हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास एट के चैप्टर फोर पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में आइसक्रीम मैन के बारे में वर्णन की गई है, यानी आइसक्रीम मैन इस चैप्टर का शीर्षक है। तो सबसे पहले इसका वार्मर देख लेते हैं। तो वार्मर एक नंबर दिया है, list the occasions when you eat ice cream, यानी कह रहा है कि उस अवसर का नाम लिखो जिसमें आप क्या करते हैं, आइसक्रीम खाते हैं। तो जैसे आप मेला जाते हैं घूमने के लिए, उसमें क्या करते हैं आप, आइसक्रीम खाते थे, एक अवसर हुआ ना, तो मेला लिखना है। उसके बाद आप कहीं घूमने जाते हैं या पिकनिक मनाने जाते हैं तो आप क्या करते हैं, आइसक्रीम खाते हैं। तो इस प्रकार के अवसर आप कई बार देखे होंगे। जब बाज़ार जाते हैं तब भी आप क्या करते हैं, आइसक्रीम खाते हैं। गर्मी आती है तो आपको डेफिनेटली आइसक्रीम खाने को मिलता है। तो इन इन अवसरों पर आप क्या करते हैं, आइसक्रीम खाते हैं। तो क्या करना है, इन सभी का नाम लिखना है। उसके बाद which ice cream do you like most, यानी कौन सी आइसक्रीम आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। Name some of the flavours, कुछ फ्लेवर का क्या करना है, नाम बताना है, यानी कुछ आइसक्रीम के नाम बताना है जो आपको सबसे ज़्यादा बढ़िया लगता है। दैट यू हैव टेस्टेड, जिसे आपने खाया है। तीसरा है where do you buy ice cream, आप आइसक्रीम कहाँ खरीदते हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें जैसे ओकेजन आया है, तो ये क्या है, ओकेजन मतलब अवसर होता है। तो आपको वर्ड मीनिंग, तो सबसे पहले हम आपको वर्ड मीनिंग्स दे देते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ वर्ड मीनिंग्स निकाले हैं, वो वर्ड मीनिंग है, सबसे पहला है ओकेजन। ओकेजन का अर्थ होता है अवसर। ब्लेज, प्रदीप्ति, यानी वो जो सूर्य की किरण होती है, जब सूर्य की किरण बहुत तेज होती है, बहुत तेज, तो उसको प्रदीप्ति कहते हैं। दूसरा है ट्रंडलिंग, आवाज़ के साथ धीरे धीरे लुढ़कते हुए। साइट, नज़ारा या दृश्य। विनीत, विनीत का अर्थ होता है के नीचे। जॉयफुल, आनंदपूर्ण। माउंट्स, टीले। फ्रोस्टी फीज, शीतल पेय। Cluster, cluster round, sorry cluster round, घेरा बनाना, यह है घेरा, घेरा बनाना। उसके बाद है थिक, थिक का अर्थ होता है गाढ़ा। बस आप इन सभी वर्ड मीनिंग्स को लिख करके इसे डेफिनेटली याद कीजिए, तब आपको ये समझ में आएगी। तो चलिए आप चैप्टर पे चलते हैं और चैप्टर को पढ़ते हैं। तो पहला लाइन है, पहला stanza, when summers in the city, यानी कह रहा है कि जब समर यानी गर्मी, समर यानी गर्मी, गर्मी होती है कहाँ, सिटी में, जब शहर में ग...
When summers in the city यानी जब शहर में गर्मी पड़ती है, गर्मी पड़ती है and bricks blaze of heat इसका अर्थ होता है ब्रिक्स ब्लेज ऑफ़ हीट का अर्थ होता है लो की तरह चमकता हुआ, लो की तरह चमकता हुआ। जैसे आप मोमबत्ती को देखेंगे, मोमबत्ती में क्या होती है, एक लो होती है, तो उस प्रकार से चमकता हुआ, यानी गर्मी जब पड़ रही है तो गर्मी पड़ रही है तो इसमें गर्मी क्या है, काफ़ी तेज़ पड़ रही है, तो उसे कहते हैं ब्रिक्स ब्लेज ऑफ़ हीट। यानी ब्रिक्स का अर्थ होता है ईट, ईट के जैसा लो जो कि गर्मी में पड़ती है, ऐसा गर्मी पड़ रही है, काफ़ी तेज़ गर्मी, जिसे जिसमें आप पंखा में रहना पसंद करते हैं, उसी समय उसी समय जिसमें आप पंखा में रहना पसंद करते हैं, पंखा के नीचे रहना पसंद करते हैं, उसी समय the ice cream man with his lit cart little cart, यानी आइसक्रीम मैन यानी आइसक्रीम विक्रेता, जो आइसक्रीम बेचते हैं उसको क्या कहते हैं, आइसक्रीम विक्रेता। Ice cream man with his little cart, वो अपने छोटी से लिटिल कार्ट मतलब कार्ट कार्ट होता है गाड़ी, अपनी छोटी गाड़ी के साथ goes trundling down the street, वो कहाँ जाते हैं, उसी गर्मी में, जिस गर्मी में आप पंखे के नीचे बैठ कर के पढ़ाई करते हैं, उसी गर्मी में ये जो आइसक्रीम विक्रेता है वो जाता है। गोज ट्रंडलिंग डाउन का अर्थ होता है उसकी जो छोटी गाड़ी होती है वो लुढ़कते हुए धीरे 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 लुढ़कते हुए स्ट्रीट यानी गली में क्या करते हैं, ये जाते हैं अपने आइसक्रीम को बेचने के लिए। आइसक्रीम में इतनी गर्मी पड़ रही है, इस गर्मी में भी वो अपनी छोटी सी गाड़ी लेकर के जाते हैं बेचने के लिए। तो यहाँ पर समर, यहाँ पे क्या किया गया है, समर, समर यानी गर्मी को तुलना की गई है, गर्मी की तुलना की गई है किससे, आइसक्रीम मैन से। उसके बाद है beneath his round umbrella, round का अर्थ होता है गोल, उनकी अम्ब्रेला कैसा है, गोल है, अम्ब्रेला यानी छाता गोल है, और विनीत का अर्थ होता है उसके नीचे, छाता के नीचे। तो आइसक्रीम मैन कहाँ, आइसक्रीम विक्रेता कहाँ पे हैं, तो उनका जो कार्ट है उस कार्ट में क्या लगा हुआ है, छाता लगा हुआ है, उस छाता के नीचे वो खड़े हैं और अपना आइसक्रीम बेचने जा रहे हैं कहाँ, गलियों में। ओह what a joyful sight, तो लेखक कह रहे हैं कि ओह क्या जॉयफुल साइट है, कितना आनंददायी दृश्य है। जब हम लिटिल कार्ट को यानी जब हम आइसक्रीम विक्रेता को देखते हैं तो हमें कितना आनंद होता है, हमें बहुत खुशी होती है, ऐसा लेखक कह रहे हैं। उसके बाद है टू सी हिम, नहीं उस उन्हें देखना, कि नहीं आइसक्रीम मैन को, आइसक्रीम विक्रेता को देखना, fill the cones with mounds. कब, लेखक कह रहे हैं कि जब हम आइसक्रीम विक्रेता को देखते हैं कि वो क्या करता है, उनके पास जो कोन्स होता है, शंकु के आकार के जो आप भी खाए होंगे, शंकु के आकार के देखे होंगे, उसमें क्या करता है, वो आइसक्रीम को भरता है, फिर वो देता है खाने के लिए। तो वो भरा कैसे जाता है तो देखिएगा वो शंकु के आकार का होता है, उसमें माउंट्स बन जाता है, ऊपर में टीला बन जाता है, तो उसे कहते हैं माउंट्स। यानी कोन्स, कोन में क्या करता है, कोन्स में माउंट्स बना देता है, ऊपर में टीला बना देता है। तो वो जो भरता है, जब आप उसे देखेंगे बहुत आपको खुशी होती होगी, तो उसे देखना लेखक को बहुत अच्छा लगता है। Of cooling brown and white, कभी क्या करते हैं वो ब्राउन कलर के ठंडा ठंडा पदार्थ रखते हैं, उसमें भरते हैं, तो कभी वाइट कलर के यानी उजले पदार्थ उसमें भरते हैं। इन्हें देखने में कवि को बहुत खुशी होती है, सिर्फ कवि को नहीं सभी बच्चों को उसे देखने में बहुत खुशी होती है, और सिर्फ देखने में नहीं उन्हें खाने में बहुत खुशी होती है। उसके बाद है वेनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी और चिली थिंग्स टू ड्रिंक, यानी उनके पास किस किस प्रकार के फ्लेवर के आइसक्रीम होते हैं उनका नाम बताया गया। तो जैसे आपका, आपको पसंद होगा वेनिला खाने को, चॉकलेट, चॉकलेट वाला खाने को या स्ट्रॉबेरी, इस प्रकार के आइसक्रीम आता है। ये जो क्या है फ्लेवर है, अलग-अलग प्रकार के आइसक्रीम है जिसे आप खाते हैं। और उनके पास क्या होता है तो चिली थिंग्स टू ड्रिंक, कुछ ठंडे ठंडे पेय पदार्थ है। चिली थिंग्स मतलब जो ठंडा पेय पदार्थ होता है, पीने, पीने वाला पदार्थ, जैसे माजा हो गया है तो उनके पास होता है, और भी बहुत, बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनके पास पीने के लिए, जो कि ड्रिंक करते हैं यानी पीते हैं। तो माजा उसमें होता है पीने के लिए, तो ये भी एक ठंडा पेय पदार्थ ही है, पीने का पदार्थ होता है। From bottles full of frosty freeze, कहाँ से, तो बोतल से, उनके पास बोतल होता है, उस बोतल में भरा होता है। फ्रॉस्टी फ्रीज का अर्थ होता है शीतल पेय। क्या? शीतल पेय, यानी उन बोतल में क्या होता है, शीतल पेय होता है, ठंडा ठंडा पीने योग्य पदार्थ होता है, जिसे आप पीकर बहुत आनंदित महसूस करते हैं। ग्रीन, ऑरेंज, वाइट और पिंक। कलर कैसा होता है, तो किसी का ग्रीन होता है, अगर आप ऑरेंज पी रहे हैं, माजा पी रहे हैं तो उसमें क्या होगा, ग्रीन कलर का, ये सॉरी ऑरेंज कलर का होगा, ग्रीन कलर का भी होता है, ठीक है, वाइट कलर का भी होता है और पिंक कलर का भी होता है। अलग अलग फ्लेवर्स का आता है, अलग अलग कलर का आता है पीने योग्य पदार्थ, जो कि आइसक्रीम, आइसक्रीम विक्रेता बेचते हैं। उसके बाद है his cart might be a flower bed, यानी आइसक्रीम विक्रेता की जो कार्ट होती है, छोटी सी गाड़ी होती है, जब आप उसको देखेंगे तो आपको ऐसे लगेगा जैसे फ्लावर बेड, यानी कि उस पर जो है ना उनकी जो कार्ट होती है, उनकी जो साइकिलें होती हैं, उनकी जो गाड़ी होती है, उस पर क्या करते हैं वो सजा करके रखते हैं। तो इसे लगता है कि फ्लावर है, जैसे फूल की तरह सजावट, जैसा फूल दिखता है, जैसे फूल क्या करता है किसी चीज़ को सजा देता है, वैसे वो क्या करते हैं उनको सजा कर रखते हैं, तो उन्हें ऐसा लगता है। Of rose and sweet peach, कैसा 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 फूल लगता है, तो कोई रोज़ है तो कोई स्वीट पीच है, इस प्रकार के उन्हें प्रतीत होता है, दिखाई पड़ता है, पर रहता है वहाँ पे आइसक्रीम से सजा हुआ।
The way the children cluster round, कह रहा है कि बच्चे क्या करते हैं, क्लस्टर राउंड करता है घेर लेना, यानी जैसे ही वो एक जगह अपनी गाड़ी को लगाते हैं तो बच्चे क्या करते हैं, उनको चारों ओर से घेर लेते हैं। कैसे घेर लेते हैं, तो as thick as honey bees, यानी जिस प्रकार से हनी जो है, हनी बीज का अर्थ होता है मधुमक्खियाँ, जिस प्रकार से मधुमक्खियाँ अपने छाते को घेर लेती है, थोड़ा सा भी जगह नहीं छोड़ती है, उसी प्रकार से बच्चे क्या करते हैं, आइसक्रीम मैन को चारों ओर से घेर लेते हैं आइसक्रीम खरीदने के लिए। That's all. इसके बाद आपका क्वेश्चन आंसर है, तो आप क्वेश्चन आंसर डेफिनेटली कीजिए, क्योंकि इसको समझने, समझने के बाद आपको क्वेश्चन आंसर करना चाहिए। तो चलिए क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है answer the following questions orally, यानी ऑरली का अर्थ होता है मौखिक रूप से, सिर्फ बोलकर ही आंसर करना है। तो पहला क्वेश्चन है who sells ice cream, ice cream कौन बेचता है, तो बोलेंगे आइसक्रीम मैन, यानी आइसक्रीम विक्रेता, वही आइसक्रीम बेचते हैं। दूसरा क्वेश्चन है where does the ice cream man goes, यानी आइसक्रीम मैन कहाँ जाता है अपनी आइसक्रीम को बेचने के लिए, तो गलियों में जाता है। इसकी, इसका आंसर क्या होगा, स्ट्रीट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन है what does he, what does the ice cream man have over his head, यानी आइसक्रीम मैन के सिर के ऊपर क्या होता है, तो अम्ब्रेला होता है। फोर नंबर क्वेश्चन है who feels joy to see the ice cream man, कौन ज़्यादा खुश होता है, आनंदित होता है आइसक्रीम मैन को देख करके, तो इसका आंसर ऑब्वियस है कि चिल्ड्रेन होगा, यानी बच्चे होगा, क्योंकि बच्चे जैसे देखते हैं उन्हें खुशी हो जाता है क्योंकि उन्हें खाने के लिए मिलता है। उसके बाद है answer the following questions briefly, यानी इन क्वेश्चनों का आंसर ब्रीफ में देना है, संक्षेप में देना है। ब्रीफ का अर्थ क्या होता है, संक्षेप में, छोटा सा आंसर। क्वेश्चन एक है what are the buyers of ice cream compare to the to in the poem, यानी जो लोग बायर्स हैं, यानी जो, जो लोग आइसक्रीम खरीदते हैं वो किस चीज़ से तुलना करते हैं इसमें, किस चीज़ को किस चीज़ से तुलना करते हैं इस कविता में। What does the comparison suggest, ये जो कंपैरिजन है, ये जो कंपेयर की गई है यानी तुलना की गई है, ये क्या सजेस्ट करता है, क्या बताता है। तो इसका आंसर होगा ice cream buyers compared a ice cream man between summer of heat, it suggest hard work for life, यानी आइसक्रीम मैन, ये आइसक्रीम विक्रेता, आइसक्रीम जो खरीदता है, जो आइसक्रीम खरीदता है बायर्स, वो क्या करते हैं, तुलना करते हैं, तुलना किया है आइसक्रीम वाले से और आइसक्रीम वालों को समर ऑफ हीट यानी गर्मी की समर मतलब गर्मी में जो तापमान है, जो गर्मी पड़ रही है, उस गर्मी से उन दोनों के बीच में, यानी गर्मी और आइसक्रीम मैन के बीच में क्या की गई है, तुलना की गई। क्यों तुलना की गई? क्योंकि ये दिखाता है हार्ड वर्क। क्या दिखाता है? Hard work. तो ये जो आइसक्रीम मैन होते हैं कितना हार्ड वर्क कर रहे हैं, क्योंकि कठिन काम होता है, गर्मी में निकलना, फिर कुछ सामान को बेचना, धूप में खड़ा रहना, ये बहुत मुश्किल काम है। तो ये दिखाता है hard work, it suggest hard work. दूसरा क्वेश्चन है विनीत his around umbrella, यानी ये जो लाइन लिखी गई है round umbrella, oh oh what a joyful sight, क्या जॉयफुल यानी कितना आनंददायी नज़ारा है। हु से these words, ये जो दो लाइन है, ये दो लाइन किसने कहा, ये दो लाइन किसने कहा। Which expression suggest the attitude, मतलब मनोभाव, एटीट्यूड का होता है मनोभाव, ऑफ the speaker, speaker की किस मनोभाव को ये दिखाता है। तो इसका आंसर होगा the author से these words, author ने इस वर्ड्स को कहा है। Basically he think about heat, वो सोच रहे हैं, यानी उनकी जो मनो मनोभाव है उस वक्त की, वो सोच रहे हैं गर्मी के बारे में। क्यों? क्योंकि कौन व्यक्ति है जो इतनी गर्मी में जाएगा कोई सामान बेचने के लिए और भी धूप में खड़ा रह करके, तो ये एटीट्यूड दिखा रहा है। उसके बाद क्वेश्चन है answer each of the following questions in about thirty words, लगभग क्या करना है, तीस शब्दों में आंसर करना है इस क्वेश्चन का। तो पहला क्वेश्चन है why do you feel joy to see the ice cream man in summer, give reasons. क्या है कि तुम्हें क्यों खुशी होती है, तुम्हें तुम क्यों आनंदित होते हो जब तुम क्या करते हो, आइसक्रीम मैन को देखते हो, यानी आइसक्रीम विक्रेता को देखते हो गर्मी में। अपना रीजन बताओ, गिव रीजंस यानी कारण बताओ क्यों। तो इसका आंसर है I feel joy to see the ice cream man in summer because I enjoy to eat ice cream and its its flavour is so tasty. कहा कि मैं जो है ना आइसक्रीम खाकर, मैं आइसक्रीम वालों को देख करके इसलिए खुश होता है क्योंकि मुझे आइसक्रीम खाना बहुत अच्छा लगता है और मैं इससे आनंदित महसूस करता हूँ। और ये इसका जो फ्लेवर होता है, यानी आइसक्रीम का जो फ्लेवर होता है वो बहुत टेस्टी होता है, इसीलिए इन्होंने, ये आपके ऊपर भी निर्भर करता है कि ये आपका आंसर अलग भी हो सकता है और यस या नो दोनों भी हो सकता है, ठीक है। इसका कारण अलग भी हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो मेरा था हम आपको बता दिए हैं। उसके बाद है question number two, list different flavours of ice cream mentioned mentioned in the poem that the ice cream man sells and some more to the list. यानी बताना है उन सभी का लिस्ट तैयार करनी है, उन सभी का नाम लिखना है जो मेंशन किया गया, जो इस चैप्टर में लिखी गई है, उन आइसक्रीम के नाम जिन्हें आप कविता में पढ़े हैं, उन कवि आइसक्रीम का नाम। जैसे था इसका आंसर हम बता देते हैं। आंसर ये है, ice cream man sells this types of ice cream which is mentioned below, जो कि नीचे लिखी गई है। तो पहला है वनीला, दूसरा है चॉकलेट, तीसरा है स्ट्रॉबेरी। ये सारे फ्लेवर्स थे जो कि आइसक्रीम के हैं और इन्हें मेंशन किया गया है किसमें, तो पोयम में। उसके बाद और है आगे, तो आप उसे भी देखिए। क्वेश्चन है when you heard the words, जब आप सुनते हैं इन शब्दों को विंटर एंड समर, जाड़ा और गर्मी को, what are the things that come to your mind, कौन सी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाता है। Write them down in the circles, यानी क्या करना है, इन सर्कल्स में क्या करना है, उन सभी का नाम लिखना है जो आपके दिमाग में आ जाता है। जैसे जैसे ही आप गर्मी का नाम सुनते हैं तो आपके दिमाग में कौन सा नाम आता है, फ़ैन, क्योंकि जैसे ही आप गर्मी सुनेंगे तो उसमें फ़ैन चलता है तो आपके दिमाग में एक चित्र आ जाता है, वो है फ़ैन। उसके बाद और क्या आ जाता है आपके दिमाग में, तो उसके बाद होगा हीट। क्या होगा, हीट, यानी गर्मी। आपके दिमाग में क्या आता है, गर्मी। जैसे ही गर्मी का मौसम आएगा तापमान बहुत ज़्यादा पड़ेगा तो हीट होगी। उसके बाद और क्या होगा, विंड यानी हवा, हवा चलेगी। अगर हवा नहीं चला तो गर्मी बहुत तेज़ लगेगी। उसके बाद और क्या हो सकता है, तो गर्मी में ही क्या होती है, होली होती है। तो आपके दिमाग में ये भी आता होगा, मेरे दिमाग में यही आया तो हम लिख देते हैं होली। सन। उसके बाद इसमें क्या होगा, इसमें होगा wheat, W H E A T wheat. अब वीट हम क्यों लिखें, क्योंकि जब गर्मी आती है तो इसी में गेहूं कटाई होती है, तो गेहूं हम लिख दिए हैं। तो आपके दिमाग में कुछ और भी आता होगा तो आप उसे भी भर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे वीट ही होगा, होली ही होगा, कुछ और भी हो सकता है। जो भी आपके दिमाग में आ रहा है आप गर्मी से रिलेटेड आप उसमें लिख सकते हैं। तो उसके बाद है दूसरा विंटर, यानी कि विंटर सीजन में क्या क्या आपके दिमाग में आता है। जब भी आप जाड़ा सुनते हैं तो आपके दिमाग में क्या क्या आता है। तो पहला आ सकता है, पहला है स्वेटर, क्योंकि जैसे आप जैसे ही आप जाड़ा का नाम सुनते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है, स्वेटर आता है, क्योंकि आप स्वेटर पहनते हैं। तो दूसरी बात तो शूज़ भी आता होगा, शूज़ यानी जूते, क्योंकि ठंड लगता है तो हम क्या करते हैं, जूते भी पहनते हैं। सॉक्स भी आता है, सॉक्स यानी हम मोज़ा भी पहनते हैं। उसके बाद और क्या आता है, उसके बाद है कोल्ड, क्योंकि सरद तो होगी ही, और सरद होगी तो आपको दिमाग में एक बात और आएगी, ठंड है तो फायर तो जलाना पड़ेगा यानी आग। तो ये सारे हैं आपके विंटर सीज़न में, जिसको जिसे आप जैसे ही सुनते हैं विंटर सीज़न, आपके दिमाग में इस ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में घूमने लगता है।
इसके बाद है कुछ रिदमिक वर्ड, यानी rhyme, time and figures of speech. इसमें कुछ ऐसे वर्ड हैं कि look at the following pairs of words, इसे देखना है हीट स्ट्रीट, ये क्या लग रहा है, एक जैसा राइम्स यानी लयबद्ध, इसको हिंदी में कहते हैं लय, यानी एक लय वाला शब्द, समान शब्द लगेगा कि आपको उसका जो ध्वनि है ना समान लगेगा, ध्वनि पे ध्यान दीजिएगा। जैसे पहला है यहाँ पे राइज, और यहाँ पे एक बना के दिखाया है प्राइज। राइज और प्राइज, आपको ध्वनि इसका सम, सम, ध्वनि आपको समान लग रहा है ना, बस इस पर ध्वनि पे आपको ध्यान देना है। राइज, प्राइज, क्राइज, तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, सर्कल करना है, क्योंकि कहा है कि circle word that rhyme with the words give in bold in each box on has been done for you, और एक आपके लिए कर दिया गया, ऐसा बताया गया। आपको क्या करना है, सर्कल करना है, सर्कल यानी घेरना है। यहाँ पे है स्काई, स्काई फ्राई, स्काई के बाद स्काई फ्राई, स्काई और फ्राई में कुछ समानता है तो आप इसे घेर दें। स्काई फ्राई ड्राई, ड्राई भी हो जाएगा, स्काई फ्राई ड्राई लग रहा है समान ध्वनि तो आप इसे घेर दें। बॉडी, इसमें समानता आ रहा है, ड्राई फ्राई, यहाँ पे इसमें समानता नहीं आ रहा है, यानी इसमें समान लय नहीं है तो इसको नहीं घेरेंगे। फोर्टी ये भी नहीं है, इसे भी नहीं घेरेंगे। उसके बाद है टाइट, टाइट, टाइट में क्या होगा, बाउट नाइट, टाइट नाइट, ये क्या लग रहा है, एक जैसा, तो आप इसे क्या करें, घेर दें। उसके बाद राइट, हाँ ये भी लग रहा है, तो ये क्या है, टाइट नाइट राइट एट, ये नहीं है, तो इसका जो ध्वनि है वो इनके जैसा नहीं लग रहा है, इसीलिए इसे नहीं घेरेंगे। उसके बाद है लेट, रोप नहीं होगा, रेट, लेट रेट, हाँ ये लग रहा है, आप इसे घेर लें। राइप बिल्कुल नहीं, फेट, हाँ फेट ये हो जाएगा, तो आप इसे भी घेर दें। उसके बाद है फन, सट नहीं होगा तो इसे नहीं घेरेंगे। फन मैन भी नहीं होगा, रन, फन रन इसमें लग रहा है तो आप इसे घेर दीजिए। सन भी लग रहा है, सन भी घेर दीजिए। सन रन फन, इसका समान ध्वनि लग रहा है तो आप इसे घेर दें, यानी सर्कल करना है। थंब, संब, लैम्ब, डम्ब, थंब लंब, ये ठीक लग रहा है, इसकी ध्वनि एक जैसी। पलम, प्लम, पल्म, ये ठीक लग रहा है, इसका इसको पढ़ते हैं पल्म, तो ये दोनों को क्या करेंगे, घेर देंगे। उसके बाद है चेंज, ऑरेंज, चेंज ऑरेंज, हाँ चेंज ऑरेंज में समानता है। रेंज, रेंज में भी समानता है। स्ट्रेंज, स्ट्रेंज में भी समानता है। स्पोंग ये नहीं होगा, इन दोनों में समानता है, आप इसे घेर दीजिए। स्ट्रेंज, रेंज, ऑरेंज, इन सभी में समानता है, इन तीनों में समानता है, तो अब इन तीनों में क्या करेंगे, इन तीनों का जो प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण है, वो समान लग रहा है, इसलिए इसे सर्कल करना जरूरी है। करेस होगा, फ्लेश करेस, हाँ फ्लेश करेस, fresh, flesh fresh, brush क्लेस, फ्लेश, क्रेस, क्लेश, फ्रेश। तो इन सभी का ध्वनि एक जैसा लग रहा है, इसे छोड़ करके इन सभी को क्या करना है, सर्कल कर देना है। उसके बाद है कंपोज। कंपोज में क्या होगा? कंपोज में क्रॉस तो नहीं होगा, सपोज होगा। कंपोज, सपोज, अपोज ये होगा। उसके बाद टाउट, टाउट काउट, काउट लिखेंगे। टाउट, काउट, बाउट और ब्राइट, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि इसको लाफ्ट पढ़ते हैं, इसको ब्राइट पढ़ते हैं। टाउट के जैसा इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं है, उच्चारण नहीं है, इसीलिए इसको नहीं घेरेंगे।